Hello everyone, welcome to online study point. आज के वीडियो में हम जून मंथ्स के जितने भी इम्पोर्टेंट डेज थे और उनकी जो भी थीम रही उसके बारे में डिस्कस करेंगे। किसी भी एग्जाम में इम्पोर्टेंट डेज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा ही जाता है, तो सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, तो वीडियो अंतिम तक ज़रूर देखेंगे और ऑनलाइन स्टडी पॉइंट को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया गया? तो वर्ल्ड मिल्क डे मनाया गया अभी एक जून को। अच्छा, इसे मनाता कौन है? इसे मनाता है F A O. F A O की फुल फॉर्म क्या होती है? इसकी फुल फॉर्म होती है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। यदि इसकी स्थापना की हम बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 16 अक्टूबर 1945 को। और यदि इसके मुख्यालय की बात करें तो इसका मुख्यालय है इटली के रोम में। और इस बार की थीम क्या थी? इस बार की थीम थी drink milk today and every day. अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया? तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया 5 जून को। और इसको मनाने की शुरुआत कब हुई थी? इसको मनाने की शुरुआत हुई थी 1974 से। और इस बार की थीम क्या थी? इस बार की थीम थी बीट एयर पॉल्यूशन। अच्छा, पिछले वर्ष की थीम क्या थी? तो पिछले वर्ष की थीम थी बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन। और पिछले वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस का जो होस्ट कंट्री था वो अपना देश भारत ही था। और एक बात, अभी विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर ही हमारे पर्यावरण मंत्रालय ने एक योजना शुरू की है। उस योजना का नाम क्या है? उस योजना का नाम है हवा आने दे। हवा आने दे योजना शुरू की गई है पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा। अच्छा, हमारे पर्यावरण मंत्री कौन है? हमारे पर्यावरण पर्यावरण मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर जी। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब मनाया गया? तो अभी हाल ही में विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया गया 7 जून को। अच्छा, लोगों को दो डेट्स में बड़ी कंफ्यूजन रहती है, एक तो 7 जून, दूसरा 16 अक्टूबर। तो 16 अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व खाद्य दिवस, जबकि 7 जून को मनाया जाता है विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस। और इस बार की थीम क्या थी? इस बार की थीम थी फूड सेफ्टी एवरीवन्स बिजनेस। अगला प्रश्न है, विश्व महासागरीय दिवस कब मनाया गया? तो विश्व महासागरीय दिवस मनाया गया 8 जून को। अच्छा, यह मनाया क्यों जाता है? तो यह हमारे जीवन में महासागर के महत्व के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। और इस बार की थीम क्या थी? इस बार की थीम थी जेंडर एंड ओशियंस। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया गया?
तो अभी हाल ही में बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस मनाया गया था 12 जून को। और इस बार की थीम क्या थी? इस बार की थीम थी children should not work in fields but on dreams. यह थी इस बार की थीम। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया गया? तो विश्व रक्तदाता दिवस मनाया गया था 14 जून को। और इस बार की होस्ट कंट्री कौन थी? इस बार की होस्ट कंट्री थी रवांडा। यह मनाया क्यों जाता है? तो रक्तदान की आवश्यकता के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है। और इस बार की थीम क्या थी? इस बार की थीम थी ब्लड कनेक्टेड अस ऑल। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया गया? तो विश्व शरणार्थी दिवस मनाया गया 20 जून को। अच्छा, आप लोगों ने रोहिंग्या शरणार्थियों के बारे में तो सुना ही होगा। तो एक बड़ा इम्पोर्टेंट करंट अफेयर है कि अभी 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 यूनाइटेड नेशन ने जो रोहिंग्या शरणार्थियों थे उन्हें कुल मिलाकर ढाई लाख रोहिंग्या शरणार्थियों को पहचान पत्र जारी करने की घोषणा की है। यह घोषणा की क्यों है? ताकि वह अपने घर सुरक्षित लौट सके। और इस बार की जो वर्ल्ड रिफ्यूजी डे था, विश्व शरणार्थी दिवस, उसकी थीम क्या थी? उसकी थीम थी स्टेप विथ रिफ्यूजीज। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था 21 जून को। अच्छा, 21 जून को एक और इम्पोर्टेंट डे मनाया जाता है, उसका नाम है विश्व संगीत दिवस। विश्व संगीत दिवस मनाया जाता है 21 जून को। और दो डेट्स में लोगों को कंफ्यूजन रहता है, एक 21 जून और दूसरा 12 जनवरी। तो 21 जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, जबकि 12 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय योग दिवस। अच्छा, आप लोगों ने कभी सोचा है कि 21 जून को ही अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस क्यों मनाया जाता है? तो उसका रीज़न यह है कि 21 जून को उत्तरी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन होता है और आप सभी जानते हैं भारत हमारा उत्तरी गोलार्ध में ही स्थित है और 21 जून को ही ग्रीष्म क्रांति के नाम से जाना जाता है। लेकिन उसके बाद जो सूर्य होता है दक्षिणायन हो जाता है और ऐसा कहा जाता है कि दक्षिणायन के समय आध्यात्मिक शक्तियां प्राप्त करने में बहुत लाभकारी होता है, इसलिए 21 जून को ही अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। अच्छा, सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया था? सबसे पहले मनाया गया था 2015 में। और इस बार का जो योग दिवस था वह पाँचवें नंबर का अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस था। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम क्या थी? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की इस बार दो थीम थी। एक जो आयुष मंत्रालय द्वारा तय की गई थी योगा फॉर हार्ट, दूसरा जो कि यूनाइटेड नेशन द्वारा तय की गई थी जो थी योगा फॉर क्लाइमेट एक्शन। हमारे आयुष मंत्री कौन है? हमारे आयुष मंत्री है श्रीपद एसो नायक, जो कि नॉर्थ गोवा से सांसद हैं। अगला प्रश्न है, नशीली दवाओं के उपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय नशा निषेध दिवस कब मनाया गया? तो अभी अंतर्राष्ट्रीय नशा निषेध दिवस मनाया गया है 26 जून को। और इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम थी health for justice and justice for health. अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय एमएसएमई दिवस कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय एमएसएमई दिवस मनाया गया था 27 जून को। अच्छा, एमएसएमई क्या है? एमएसएमई की फुल फॉर्म होती है micro small and medium enterprises. अच्छा, हमारे एमएसएमई मिनिस्टर कौन है? तो हमारे जो एमएसएमई मिनिस्टर हैं वह है नितिन जयराम गडकरी, जो कि नागपुर से सांसद हैं। और इस बार के अंतर्राष्ट्रीय एमएसएमई दिवस की थीम थी स्मॉल बिजनेस बिग इम्पैक्ट। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया गया था 29 जून को। और अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है दिल्ली में और इसकी स्थापना हुई थी 2005 में। और इस बार की थीम थी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यह इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है। प्रश्न है, विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है 3 जून को। अच्छा, विश्व साइकिल दिवस क्यों मनाया जाता है? इसलिए मनाया जाता है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो साइकिल है परिवहन के लिए सस्ता, सरल और एक स्वच्छ साधन है। तो इसी के लिए लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है। तो ये थे जून मंथ्स के इम्पॉर्टेंट डेज एंड थीम। आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ में यह भी बताइएगा क्या आप लोग को ऐसे ही इम्पॉर्टेंट डेज की थीम चाहिए। यदि चाहिए तो कमेंट बॉक्स में यस लिख के ज़रूर बताइएगा। और ऑनलाइन स्टडी पॉइंट को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। और ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो अपने जो भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप है उसमें शेयर ज़रूर करिएगा। अभी के लिए इतना। Thank you so much.